Hello guys, welcome to CAD CAM Solutions Meerut. हम आप सभी के लिए एक न्यू कोर्स को लॉन्च करने वाले हैं जो कि है Reverse Engineering in NX। तो हम जो है Reverse Engineering NX 12 version में सीखने वाले हैं, लेकिन हम जो भी यहाँ सीखेंगे वो NX के बाकी सारे वर्जन्स में भी अप्लीकेबल होगा एज it is. आप विदाउट एनी इश्यूज कोई भी NX के वर्जन में वो सारी चीजें इजीली कर पाओगे। तो गाइज, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास एक इमेज है जिसमें ये एक STL file है और ये जो है एक सिमिलर पैरामेट्रिक मॉडल है। तो ये जो प्रोसेस होती है जिसमें कि हम एक STL file से सिमिलर पैरामेट्रिक मॉडल बनाते हैं, उसी प्रोसेस को हम बेसिकली Reverse Engineering कहते हैं। तो हम इस पर्टिकुलर कोर्स में सीखेंगे कि क्या वो सारे टूल्स हमें यूज करने हैं, कौन से मॉडलिंग स्ट्रेटेजीज यूज करनी है जिसके मदद से कि हम एक पर्टिकुलर STL component को पैरामेट्रिक मॉडल में बना सके। फ्रेंड्स, तो अब हम थोड़ा सा कंटेंट्स डिस्कस करेंगे जो हम इस पर्टिकुलर ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ऑब्वियसली हम Reverse Engineering से स्टार्ट करेंगे, हम उसके डेफिनेशन को सीखेंगे, हम ये जानेंगे कि Reverse Engineering प्रोसेस क्या होती है, आ, साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि Reverse Engineering करने के फायदे क्या है, उसके एडवांटेजेस, बेनिफिट्स या फिर यूजेस, है ना। तो उसके बाद आपको आइडिया आ जाएगी कि हमें Reverse Engineering को क्यों यूज करना होता है as a design engineer. Now friends, as a design engineer आप हमेशा इन दो टर्म्स को सुनोगे जो कि होता है Reverse Engineering और रिमास्टरिंग। तो एज अ डिजाइन इंजीनियर आपको ये आइडिया होना चाहिए कि कौन से पर्टिकुलर CAD फाइल फॉर्मेट के लिए आपको Reverse Engineering यूज करना है, तो वही कौन से CAD फॉर्मेट के लिए आपको रिमास्टरिंग की जरूरत पड़ेगी, है ना। तो हमने रिमास्टरिंग पे ऑलरेडी कोर्स को लॉन्च किया हुआ है, आप वो विजिट करके वो भी कोर्स को सीख सकते हो, राइट। ये पर्टिकुलर ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम Reverse Engineering के बारे में सीखेंगे, है ना। और जैसे कि मैंने कहा कि एज अ डिजाइन इंजीनियर आपको ये आइडिया होनी चाहिए कि कौन से टाइप के CAD फाइल फॉर्मेट्स होते हैं, और आपको जब भी कोई कंपोनेंट प्रोवाइड किया जाएगा तो डिपेंडिंग अपॉन वो कंपोनेंट का फाइल टाइप कौन सा है उस पे से आपको या तो Reverse Engineering करना पड़ेगा या फिर रिमास्टरिंग करना पड़ेगा, तो उसके बारे में भी हम नॉलेज लेंगे। फाइन गाइस, हम Reverse Engineering के प्रोसेस की थ्योरी भी समझेंगे, हम थ्योरेटिकल देखेंगे थोड़ा सा कि Reverse Engineering क्या होता है, Reverse Engineering करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, और ऑब्वियसली हम उसका CAD इंप्लीमेंटेशन भी देखेंगे। हम ये देखेंगे कि जब भी हमें कोई STL फाइल प्रोवाइड की जाती है तो उस फाइल से हम किस तरह से एक पैरामेट्रिक मॉडल बना सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि STL फाइल जो होती है वो नॉन पैरामेट्रिक या डम फाइल होती है, है ना। हम उसके बारे में भी थोड़ा सा जानेंगे।
गाइस, हम जब भी Reverse Engineering करते हैं NX में तो कुछ चीजें होती है जो हमें पहले सीखनी पड़ती है। तो उसके लिए हम जो है डेटम प्लेन हो गया, datum points, datum coordinate system या वर्क कोऑर्डिनेट सिस्टम, इसको इसके बारे में सीखेंगे। क्यों? क्योंकि ये हमेशा हमें यूज करना पड़ता है। रैदर Reverse Engineering की प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए ही हमें डेटम प्लेन से स्टार्ट करना पड़ता है, है ना। तो हम जब मॉडलिंग करेंगे तो हम देखेंगे कि क्यों हमें डेटम प्लेन्स क्रिएट करना आना चाहिए। उसके बाद हमें WCS को अच्छे से सीखना है। क्यों? Because WCS की मदद से हम हमारी मॉडलिंग को काफी ईज आउट कर सकते हैं, हम टाइम कंज्यूम होने से बचा सकते हैं और कम टाइम में बेटर वे से मॉडलिंग कर सकते हैं। तो इसीलिए हम, अ, WCS use करने के डिफरेंट वेज को भी सीखेंगे। अब गाइस, हम मॉडलिंग करते वक्त हमें कुछ शॉर्टकट्स का यूज करना पड़ता है ताकि हम हमारे टाइम को सेव कर सके और काफी इजीली डिफरेंट, अ, विंडोज में स्विच कर सके या फिर डिफरेंट टूल्स को यूज कर सके डायरेक्टली, है ना। तो उसके लिए हम throughout this training program different different shortcuts को भी देखेंगे। अब फ्रेंड्स, जब भी हम NX में Reverse Engineering करते हैं तो उसके लिए डिफरेंट मॉडलिंग टेक्निक्स होती है। डिपेंडिंग अपॉन कंपोनेंट हमें एक पर्टिकुलर मॉडलिंग टेक्निक का यूज करना पड़ता है जो कि कंप्लीटली कंपोनेंट पे डिपेंड होगा। लेकिन कौन सी मॉडलिंग टेक्निक हमें यूज करनी है उसके लिए हमें उसका आइडिया होना जरूरी है। तो हम इस थ्रू आउट ट्रेनिंग प्रोग्राम में ये सारे डिफरेंट मॉडलिंग टेक्निक्स को देखेंगे, है ना। हम ये देखेंगे कि हमें कब पार्ट मॉडलिंग यूज करना है, कब सरफेस मॉडलिंग यूज करना है, तो फिर कब हाइब्रिड मॉडलिंग यूज करना है। और साथ ही साथ हम ऑटो सरफेसिंग या रैपिड सरफेसिंग के बारे में भी देखेंगे जो कि हम Reverse Engineering में यूज करते हैं, है ना। और हम सारे डिफरेंट मॉडलिंग टूल्स जो कि इन पर्टिकुलर मॉडलिंग टेक्निक के अराउंड रिवॉल्व होते हैं उसे भी हम अच्छे से सीखेंगे, है ना। अब फ्रेंड्स, तो हम जब भी Reverse Engineering करते हैं NX में तो उसके लिए हमें STL file को इंपोर्ट करना होता है। और जब भी कभी हम STL file को इंपोर्ट करते हैं तो वो सारी चीजें जो हमें मेक श्योर करनी होती है, जो हमें रिमेम्बर करना होता है कि हमें क्या, अ, ऑप्शंस को टिक ऑन रखना है या फिर, अ, यूज करना है, तो वो सारी चीजें भी हम सीखेंगे, अ, इंपोर्टिंग ऑफ STL में। और एक बार जब हम उसे इंपोर्ट करते हैं तो उसके बाद हमें सबसे पहले इवन मॉडलिंग स्टार्ट होने से पहले STL file को प्रॉपरली अलाइन करना होता है एक रेफरेंस सिस्टम के अक्रॉस में, है ना। तो वो क्यों जरूरी है, अगर हम अलाइनमेंट नहीं करते हैं तो क्या इश्यूज आएंगे, क्या प्रॉब्लम्स आएंगे, वो हम सारी चीजें सीखने वाले हैं। और थ्रू आउट ट्रेनिंग प्रोग्राम हम जितने भी सारे डिफरेंट कंपोनेंट्स को लेंगे वो सारे कंपोनेंट्स का हम पहले अलाइनमेंट करेंगे प्रॉपरली और फिर बाद में ही उसकी मॉडलिंग करेंगे, है ना, ताकि हमें एंड में एक STL file से proper, uh, complete parametric 3D model मिल सके, है ना।
फ्रेंड्स, NX में हमारे पास एक डिफरेंट Reverse Engineering का एनवायरनमेंट होता है जिसमें कि बहुत सारे Reverse Engineering के टूल्स होते हैं, कुछ एनालिसिस के भी टूल्स होते हैं। तो हम वो सारे डिफरेंट टूल्स सीखेंगे जिनके मदद से हम काफी इजीली Reverse Engineering को कंप्लीट कर सके NX software में, है ना। उसके बाद हम डिफरेंट मॉडलिंग स्ट्रेटेजीज को डिस्कस करेंगे। हर एक मॉडल को डिफरेंट मॉडलिंग स्ट्रेटेजीज होती है। अब एक पर्टिकुलर कंपोनेंट क्रिएट करने के लिए डिफरेंट मेथड्स हो सकते हैं, तो कौन सी बेस्ट मेथड होगी वो पर्टिकुलर कंपोनेंट को करने के लिए, तो वो डिफरेंट मेथड्स को भी हम देखेंगे। हम डिफरेंट मॉडलिंग कॉन्सेप्ट्स को स्टडी करेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल टेंजेंसी कॉन्सेप्ट होता है, फिर सरफेस कंटिन्यूटीज का कॉन्सेप्ट होता है, जैसे कि G zero, G one, G two. तो ये क्या है, ये हमें कब यूज करना चाहिए। अगर हम आ, किसी पर्टिकुलर कंपोनेंट में जी जीरो के जगह जी वन यूज करेंगे तो क्या होगा, या फिर जी वन के जगह पे जी जीरो यूज करेंगे तो क्या होगा। तो इन सारे कंसेप्ट्स को काफी डिटेल वे में डिस्कस करेंगे, है ना। डिग्रीज का भी कंसेप्ट होता है, तो हमें किसी पर्टिकुलर फीचर के लिए क्या डिग्री रखनी चाहिए, है ना, तो वो सारी चीजें हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। गाइस, ये Reverse Engineering के कोर्स में हम टोटल टेन इंडस्ट्रियल कंपोनेंट्स को लेंगे, हम इन डिटेल उसका स्टडी करेंगे, हम उसका अलाइनमेंट देखेंगे। ऑब्वियसली पहले तो हम इंपोर्ट करेंगे, फिर उसका अलाइनमेंट देखेंगे, उसके बाद हम जो है उसकी मॉडलिंग भी सीखेंगे। तो at the end of this training program आप कोई भी Reverse Engineering का कंपोनेंट कर सकते हो, मीनिंग आप कोई भी एसटीएल कंपोनेंट्स को इंपोर्ट करके Reverse Engineering की प्रोसेस से उसका एक प्रॉपर पैरामेट्रिक मॉडल को क्रिएट कर सकते हो, है ना। गाइस, अभी मैं आपको थोड़ा सा NX software में एक डेमो दूंगा कि हम एग्जैक्टली क्या करने वाले हैं, क्या सीखने वाले हैं, ना। तो उसके लिए मैं NX software को ओपन कर लेता हूं। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये एक मॉडल का यहाँ पे Reverse Engineering किया हुआ है ऑलरेडी, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास ये nx 12 software में हम इसे सीखने वाले हैं, फाइन। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये एक STL file है जिसका एज it is हमने पैरामेट्रिक मॉडल, मॉडल भी किया हुआ है, है ना। तो इस फाइल से ये मॉडल को किस तरह से बनाना है वो हम सीखेंगे। आप यहाँ देख सकते हो पार्ट नेविगेटर में बहुत सारे डिफरेंट टूल्स यूज किए हुए हैं, तो हम ये सारे डिफरेंट टूल्स का यूज भी देखेंगे। नॉट जस्ट दिस, इसके अलावा भी बहुत सारे डिफरेंट टूल्स होते हैं, तो हम उन सारे टूल्स को इन डिटेल स्टडी करेंगे, है ना। गाइस, जैसे कि मैंने कहा था कि जो भी हम यहाँ पे सीखेंगे वो NX के बाकी सारे वर्जन्स में भी अप्लीकेबल होगा। तो मैं NX के और एक वर्जन में आपको एक थोड़ा सा आइडिया देता हूँ। तो ये जो है ये NX 2306 version है, ठीक है, जो थोड़ा लेटेस्ट वाला ही है, not the current one but उसके पहले। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे भी हमारे पास एक मॉडल है। तो ये जो ब्लू कलर में आप देख रहे हो ये STL file है, और ग्रीन कलर में जो आप देख रहे हो ये जो है हमारा एक्चुअल पैरामेट्रिक मॉडल है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि प्रॉपरली ये जो मॉडल है यहाँ पे ओवरलैप हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि कुछ जगह पे प्रॉपरली ओवरलैप है, कुछ जगह पे नहीं है। तो क्या सही है, क्या गलत है, हमें कितनी ओवरलैपिंग आनी चाहिए, तो इन सारी चीजों को हम इन डिटेल में सीखेंगे। कभी-कभी आपको ओवरलैपिंग शायद ना मिले तो वो क्यों नहीं मिलेगी, उसके पीछे का रीजन क्या है, तो ये सारी चीजों को हम सीखेंगे। जैसे कि आप देख रहे हो ये स्कैनिंग पे प्रॉपरली जो है पैरामेट्रिक मॉडल बन चुका है और as it is part navigator में आपको इसकी हिस्ट्री दिखने को मिलेगी। और तो हम इन सारी चीजों को इन डिटेल में सीखेंगे। तो इस कोर्स में एनरोल करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए चैनल कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। और ये जो कोर्स है ये लाइव कोर्स होगा गाइस, हम वन ऑन वन सीखेंगे ताकि आपको अगर कोई डाउट आता है तो आप मुझे वहीं पे डाउट को क्लियर कर सकते हो। कोई रिकॉर्डेड सेक्शंस नहीं होगा, आप लाइव में ही हम अच्छे से इसे सीखेंगे। तो प्लीज आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके अपनी एडमिशन को कंफर्म कर लीजिए। Thank you.